ईमली आगामी कहानी में एक प्रमुख उच्च तीव्रता वाले ट्रैक के लिए तैयार है क्योंकि ईमली का अपहरण हो जाता है। त्रिपाठी दो धोखेबाजों द्वारा मूर्ख बनते हैं जो दावा करते हैं कि वे बाल श्रम विभाग से आए हैं और इस तरह इससे पहले कि वे सच्चाई का पता लगा पाते, दो धोखेबाज ईमली का अपहरण कर लेते हैं। बड़ा खुलासा यह है कि इस अपहरण के पीछे का शख्स रजनी है। हैरान अनु ने जेल की कोठरी में महिला तस्करी गिरोह के सरगना रजनी से मुलाकात की, जहां रजनी को लड़कियों के समूह में एक लड़की चाहिए जिसे दुबई शिफ्ट किया जा रहा है। वहीं अनु ईमली का नाम सुझाती है। हालांकि अनु का मानना है कि रजनी एक लड़की से घर के काम के लिए पूछ रही है, लेकिन उसकी असली पहचान जानने पर उसकी क्या प्रतिक्रिया होगी? क्या आदित्य ईमली को बचा पाएंगे जो जल्द ही दुबई शिफ्ट होने वाली है? ईमली ईमली की नई चुनौती की प्रतीक्षा कर रहा है। अनु ईमली को एक बड़े संकट में डालती है जब वह जेल में रजनी को अपना नाम देती है, जो महिला तस्करी गिरोह की नेता है। यहाँ जैसे ही ईमली का अपहरण हो जाता है, यहाँ आदित्य सच की तलाश में परेशान हो जाता है और यह तब होता है जब ईमली को अन्य इलेवन लड़कियों के बारे में पता चलता है जो उसके साथ इस गिरोह में फंसी हुई हैं। ईमली दुष्ट गुंडों के खिलाफ विद्रोह करती है और उन्हें मारने की धमकी देती है, लेकिन जब गुंडे लड़कियों के समूह को बंदूक की नोक पर रखते हैं तो वह असहाय हो जाती है। जहां गैंग लड़कियों को दुबई ले जा रहा है, वहीं ईमली इस लड़ाई को इतनी आसानी से हारने को तैयार नहीं है। तो ईमली आगे क्या करेगी और वह अन्य लड़कियों के साथ कैसे भागेगी?